शीला दीदी रखेगी। शीला दीदी लखनऊ यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर इन स्टैटिस्टिक्स के पद पर कार्यरत है। दीदी ने पहला यूएचवी वर्कशॉप मार्च 2020 में किया था और तब से दीदी यूएचवी प्रपोजल्स को समझने के और जीने के प्रयास में है। तो दीदी, ओवर टू you.
जी अ, सभी को नमस्कार और जितने भी रिसोर्स पर्सन्स हैं और यूएचवी की पूरी टीम है उनके प्रति कृतज्ञता ज्ञापित करते हुए मैं अपना परिचय देती हूँ। जैसा कि भैया ने बताया, मैं सांख्यिकी विभाग लखनऊ विश्वविद्यालय में प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हूँ और मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस लगभग 35-36 वर्ष का है। इस पूरे समय में मैंने एकेडमिक्स में अपने विषय के साथ-साथ अपने बच्चों में, अपने आप में और अपने वातावरण में मानवीय मूल्य, भारतीय संस्कृति परंपरा और वातावरण के प्रति सजगता, इसको लेकर के बहुत सारी गतिविधियों में शामिल रही हूँ। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की यूनाइटेड नेशंस की जो मीटिंग्स रही हैं उसमें भारत का प्रतिनिधित्व करने का भी अवसर प्राप्त हुआ है। और अभी पिछले एक वर्ष मैं बीच में यूएसए में विजिटिंग प्रोफेसर के पद पर भी कार्यरत रही। परिवार में मेरे पति डॉक्टर, बेटा डॉक्टर और बेटी क्लिनिकल साइकोलॉजी में एमएससी की छात्रा है, वो भी इटली से कर रही है। परिवार में सभी किसी न किसी रूप में स्वास्थ्य और शिक्षा से बड़ी निकटता से जुड़े हुए हैं। इसको लेकर के जितनी जो चर्चाएं या जो परिस्थितियां बनती थी वो कहीं ना कहीं से संवेदना जागृत करने का कार्य करती थी और इस वजह से उन संवेदनाओं को अपने में धारण करके किस प्रकार से मैं समाज में या परिवार में या अपने आप में कार्य करूं जिससे सुख, शांति और समृद्धि बढ़े, ऐसा भाव तो बहुत पहले से था। परंतु 2020 में जब एक कार्यशाला थी, एक कार्यशाला में जब हम वहां पर गए और यूएचवी के बारे में हमें पता चला, वो कार्यशाला यूएचवी की नहीं थी, वो कार्यशाला किसी और सामाजिक कार्य की थी। पर वहां पे जब अपने गणेश भैया, गणेश बागड़िया जी भैया से जब साक्षात उन्हीं के मुंह से सुना कि हाँ ये यूएचवी क्या है और कैसे किस प्रकार से शिक्षकों का निर्माण हो सकता है, तो मेरी रुचि जागृत हुई और उन्होंने तत्काल कहा कि अभी ये होने वाला है मार्च में ही ऑनलाइन कार्यक्रम, आप इसमें जुड़ सकते हैं। तो मैंने तत्काल उसको ज्वाइन किया। उस समय मैं कानपुर में ही थी।
उसको ज्वाइन करने के पश्चात एक तो ये स्पष्टता बनी कि पिछले लगभग तीन दशकों से जो मेरी यात्रा चल रही थी, जो समझ बन रही थी, जो भारतीय संस्कृति ज्ञान परंपरा को समझने का प्रयास चल रहा था, तो यदि उसको हम साइंस कहें तो ये जो यूएचबी है वो उसकी टेक्नोलॉजी है कि उसको और स्पष्टता से और अच्छे से और ट्रांसमिट करने के भाव से कैसे समझा जा सकता है कि हम अपने में भी वो ट्रांसमिशन कर पाएं अपने दैनिक आचरण व्यवहार में और अपने परिवार और समाज और अपने विद्यार्थियों में भी वो ट्रांसफॉर्मेशन कर पाएं। उसके लिए एक ये बहुत ही सिस्टमैटिक और चरणबद्ध ज्ञान लगा। तो इसको पा करके जो मैंने अपने अंदर परिवर्तन अनुभव किया कि मानव के रूप में मैंने क्या स्पष्टता पाई, तो स्पष्टता तो ये पाई कि पहले भी ये भाव तो बना ही हुआ था कि मन में जो हमारे है कि अलग-अलग तरीके से हमारा शरीर काम करता है, एक शरीर के स्तर पर काम करता है, एक मन बुद्धि चित्त अहंकार के लेवल पर काम करता है, लेकिन ये सब क्या शब्द हैं और ये कैसे काम करते हैं और इनमें आपस में इंटरकनेक्टिविटी क्या है और कौन पहले आता है कौन बाद में आता है और उसके बाद कैसे वो भाव तक पहुंचता है, ये इच्छाएं, विचार, आशा, ये सब कब भाव में परिवर्तित हो जाती हैं, वो स्पष्टता नहीं हो पा रही थी। यूएचबी को करने के पश्चात वो थोड़ा सा क्लैरिटी बढ़ी कि कैसे कैसे जो भी हमारे अंदर भाव उठता है वो कहाँ से उठता है और उसके लिए कौन जिम्मेदार होता है और उसमें किस प्रकार से हम एक सही समझ के अनुसार परिवर्तन ला सकते हैं। प्रकृति के बारे में जो समझ थी वो ऐसा दिखता था कि प्रकृति हमसे बाहर है और प्रकृति के लिए हमें कुछ करना है या प्रकृति को हमें संरक्षित करना है, उसका पोषण करना है, उसका संवर्धन करना है। परंतु इस कार्यशाला के पश्चात ऐसी समझ बनी जो वो फोर ऑर्डर की बात की गई कि ये सभी सह अस्तित्व में है और सबकी जो एग्जिस्टेंस है वो हमारे आपस में एक दूसरे के एग्जिस्टेंस के लिए आवश्यक भी है और एक तरह से कॉम्प्लीमेंट्री है, सब में एक दूसरे में परस्पर पूरकता का भाव है और सभी अपनी जगह पे बहुत ही डेफिनेट कंडक्ट में है। सिर्फ एक मानव का ही कंडक्ट है जो थोड़ा सा इनडेफिनेट हो जाता है और जिसके कारण समस्याएं उत्पन्न होती हैं। तो प्रकृति जो है उसके साथ हम कैसे सह अस्तित्व में रह करके उसको कैसे और संरक्षित करें, इसकी स्पष्टता बनी। एक उदाहरण है कि पिछले करीब साल भर से आ, मेरी गाड़ी जो थी वो पुरानी हो गई, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह बदलने का हुआ, बात आई तो ये हुआ कि नहीं चलो इसको छोड़ करके बड़ी गाड़ी ले लेना चाहिए। परंतु ये यूएचवी की समझ के कारण ऐसा आया कि नहीं, बड़ी गाड़ी ले लेने से क्या होगा, पर्यावरण भी प्रदूषित तो होगा, एक गाड़ी और आएगी, एक घर में सबके पास अलग अलग भाव है और सह अस्तित्व का भाव है, उसमें थोड़ी सी स्पष्टता बढ़ी है। अस्तित्व में ये तो दिखने दिखने ही लग गया है कि हम सभी पारस्परिक एक दूसरे के पूरक हैं और साथ में ही अपना जीवन संभव है और एक शून्य है, उस विराट शून्य में हम सभी का अपना अपना स्थान है। जैसे हमारे ब्लड में अलग अलग W B C R B C सब रहते हैं, सब अपना अपना कार्य अलग अलग करते हैं, सबकी अलग भूमिका होती है। इसी प्रकार ये संपूर्ण जो शून्य है, बड़ा विराट शून्य है, उसमें जितनी भी ये जो ऑर्डर्स हैं चारों, ये ऑर्डर्स अपने अपने जगह पर हैं, सब अपने अपने कार्य में निमग्न हैं और सबकी अपनी अपनी भूमिका है, सबका सह अस्तित्व है। और इसको सबको समझने के बाद जो हमारा मानवीय आचरण है, वो मानवीय आचरण किस प्रकार का होना चाहिए और कैसे उसको निर्देशित किया जाना चाहिए। तो नेचुरल एक्सेप्टेंस क्या है, सही समझ क्या है और किस प्रकार हमारे अंदर जो एजम्पशंस या कल्पना के भाव पर हम अब तक अपनी जो दैनिक दिनचर्या है, व्यवहार है किया करते थे, कैसे उसको अब हम सही समझ के आधार पर कंडक्ट करें, उसके बारे में स्पष्टता बनी। अभ्यास एक और दो को करते हुए जब ये था कि हाँ, हमें कोई भी दैनिक जीवन में एक्टिविटी हुई या कोई प्रतिक्रिया हुई या कोई मन में भाव बना, कोई भाव ऐसा आया कि अच्छा लग रहा है, नहीं अच्छा लग रहा है, तो ये जानने का प्रयास किया कि उसका पीछे कारण क्या है। इसमें भी उदाहरण स्वरूप मैं ये देना चाहूंगी, अभी दो दिन पहले एक मीटिंग थी, मीटिंग में एक बहुत ही जूनियर कार्यकर्ता था, तो उसने हमारे साथ में दूसरे जो अधिकारी थे उनको एक अलग तरीके से बड़े भाव के साथ विश किया और मुझको थोड़ा सा इग्नोर करने का प्रयास किया, ऐसा मुझे लगा। और मुझे ऐसा लगा कि उसके पीछे जो कारण था कि मैंने कुछ दिन पहले उसको किसी बात के लिए टोका था और वो उसको बहुत बुरा लगा था, जिसकी उसने प्रतिक्रिया भी की थी। शायद उसी भाव को लेकर के उसने इग्नोर करके अपने भाव को प्रकट करना चाहा। उसको इस भाव को देखते हुए ही मुझे तुरंत अंदर ये लगा कि हाँ, एक सेकंड के लिए जो प्रतिक्रिया आई कि मुझे अच्छा नहीं लगा। फिर मैंने देखा कि मुझे अच्छा क्यों नहीं लगा, तो मैंने देखा कि मैंने कहीं ना कहीं जो एक रिस्पेक्ट है, रिस्पेक्ट की जो फीलिंग है, उसको मैंने उस व्यवहार से जोड़ा हुआ था। एक कल्पना की थी कि यदि वो मेरा इस प्रकार से आदर भाव प्रकट करे तो वो मेरा सम्मान करता है, अन्यथा नहीं करता है। तो ये भाव मुझे लगा कि ये तो मेरी कल्पना ही है, ये वास्तविकता नहीं है। और तत्काल उस चीज की जेनेसिस को समझ करके मैंने उस भाव को अपने ऊपर पूरी तरह से निरीक्षण करके और लगा कि क्या स्थिति है, बिना किसी रिस्पांस के, बिना किसी रिएक्शन। और उस कारण मुझे लगा कि यदि पहले की स्थिति होती तो शायद मुझे थोड़ा गुस्सा आती, थोड़ा सा एंजाइटी होती, थोड़ा सा खराब लगता, पर वो मेरे अंदर भाव नहीं उत्पन्न हुआ, खराब नहीं लगा। वो एक सेकंड के लिए जो जैसे लगता है क्षण भर के लिए कि परिवर्तन को नोटिस किया और नोटिस करके उसके भाव को देखा और भाव को देखा कि वो मुझे जो थोड़ा सा खराब लगा था वो क्यों लगा था। तो कहीं लगा कि अंडर इवैल्यूएशन या ओवर इवैल्यूएशन आदमी अपना भी करता है, दूसरे का भी करता है, और अपना ओवर इवैल्यूएशन कि मेरे प्रति इसका यही भाव होना चाहिए, ऐसा करके कुछ समझ बनी थी। तो ये स्पष्ट दिखाई पड़ा। जो भाव परिवार में भी कभी कई बार जो आते रहे बहुत अलग-अलग घटनाओं के संदर्भ में, जैसे मेरे परिवार में पति और बेटे को देर से सोना और देर से उठना ऐसी आदत थी। तो पहले ऐसी प्रतिक्रिया जैसे होती थी कि ये क्यों नहीं समझते कि देर से उठने से दिक्कत होती है, पूरा रूटीन बिगड़ जाता है, स्वास्थ्य पे खरा-, खराब प्रभाव पड़ता है। तो एक क्रोध या एक विरोध का भाव रहता था। अभी जब वो धीरे-धीरे देखते हुए समझ बनी कि नहीं, ये इनकी लैक ऑफ कॉम्पिटेंसी है कि इनको टाइम मैनेजमेंट में दिक्कत है, तो इसको क्रोध नहीं करना है, विरोध का भाव नहीं करना है, और धीरे-धीरे वो स्वतः शांत होने लग गया। अब देख करके विरोध भी नहीं आता और परिवर्तन ये दिखाई देता है कि वो भी धीरे-धीरे अपनी दिनचर्या को परिवर्तित करने लग गए। अब वो भी जल्दी उठने का प्रयास करते हैं और अपने स्वास्थ्य के प्रति सतर्क रह करके वॉक पे जाना और इस प्रकार की दैनिक दिनचर्या में परिवर्तन किया। तो ये लगता है कि जैसे-जैसे हम अपने भाव को देखते हैं और स्पष्ट उसके पीछे ये निकल के आता है कि जैसे हमारी जो पूर्व कल्पनाएं थी कि ये व्यक्ति तो चाहता ही नहीं कोऑपरेट करना और ये व्यक्ति तो दूसरों के लिए समस्या खड़ी करना चाहता है, इस इस प्रकार के भाव आते थे कि इंटेंशन पे डाउट होता था। लेकिन यूएचवी को समझने के बाद ये लगा कि नहीं, इंटेंशन तो सभी का अच्छा ही होता है, केवल कॉम्पिटेंसी फर्क होती है। तो इस वजह से अब अपने में धैर्य करके और कंपैशन के साथ, सह अस्तित्व की भावना के साथ कि अब तो अपने को क्योंकि संबंध अच्छा लगता है, रिलेशनशिप में रहना है और अगर हम विरोध में रहते हैं तो हमारी अपनी हारमोनी भी बिगड़ती है, हमारा अपना अंदर का वातावरण बिगड़ता है, संगीत नहीं रहता। तो इसलिए हमें विरोध के भाव के बजाय उसके कारण को देख करके स्वयं में कंटेम्पलेशन करके समझना है, यानी ब्लॉक जो नीचे वाला ब्लॉक है उसके बजाय हमें ऊपर वाले ब्लॉक पे जाते हुए वो परिवर्तन दिखाई देता है कि स्वयं में बोध होना, स्वयं में समझ डेवलप होना, राइट अंडरस्टैंडिंग के प्रति झुकाव होना और निरंतर एक माइंडफुल सिचुएशन में रहने का प्रयास करना। और ये प्रयास तो सारा दिन ही चलता है, हर गतिविधि में जब भी कभी आता है तो तुरंत ये भाव जाता है कि ये मेरे अंदर भाव क्यों उत्पन्न हुआ, इसका कारण क्या है। तो कई बार लगता है कि ये संस्कार जो पुराने थे उसके कारण या वो जो अपनी पुरानी मान्यता थी उसके कारण ये भाव बना और ये मान्यता ऐसी नहीं है, इसका सही मूल्य करना चाहिए, सही मूल्यन करने से, मूल्यांकन करने से भाव सही होने लगा। तो ये परिवर्तन अपने आप में दिखाई दिया। फिर ये लगा कि इसका निर्णय कौन लेता है फीलिंग का, तो ये लगता है कि मैं स्वयं ही एक्सरसाइज जी एक्सरसाइज वन और टू के ही दौरान ये लगा कि फीलिंग जो मुझे आती है समय पे वो एक्सेप्टेबल है कि नहीं है, तो जिस समय एक्सेप्टेबल होती है तो उसको कंटिन्यू करते हैं, जब लगता है नहीं है तो उस पे कंटेम्पलेशन करके उसको समझने का प्रयास करते हैं। जब भाव बनता है कि कंफर्टेबल नहीं है तो आ, लगता है कि इससे इम्पैक्ट क्या होगा, तो लगता है इससे रिलेशन खराब होंगे, संबंध खराब होंगे, जो कि मुझे मान्य नहीं है। तो फिर ये लगता है कि नहीं, अपने व्यवहार को सही समझ के अनुसार। तो यही देखा कि जो अपना भाव है उसका निर्धारण तो मैं स्वयं ही करती हूँ, और जो भाव है कभी-कभी वो सही समझ के आधार पे होता है, कभी-कभी वो कल्पना के आधार पर या थॉट एजम्पशंस और एक्सपेक्टेशन के आधार पर भी होता है। तो उसको अभी भी ऑब्जर्व करने की प्रक्रिया जारी है। कई बार बहुत सारी जो फीलिंग्स होती हैं, भाव होते हैं, वो नेचुरली एक्सेप्टेबल नहीं होते हैं, और कई जो हमें नेचुरली एक्सेप्टेबल हैं उनको अगर हम रिलेशनशिप, हार्मोनी और कोएग्जिस्टेंस के आधार पर तुलना करते हैं तो लगता है कि वास्तव में जो आचरण होता है कई बार वो इनके कॉन्फ्लिक्ट में होता है, इनके ऑपोजिशन में होता है, और जब वो इनके ऑपोजिशन में होता है तब तब वो जो अपने अंदर का संगीत है उस पे असर पड़ता है और परेशानी का अनुभव होता है। और इस फीलिंग को इंश्योर करने के लिए कि हाँ हमारे अंदर सही समझ हो और सही भाव बने और हम सभी सह अस्तित्व में समृद्धि से रहें, तो लगता है कि निरंतर माइंडफुल रहें और निरंतर जो जैसा है उसको वैसा ही देखने का प्रयास करें, अवमूल्यन या अधिमूल्यन ना करें, तब ऐसा हो पाएगा। इसी प्रकार से जो एक्सरसाइज टू रही कि शरीर और मैं के बीच में जो आदान प्रदान है उसको हम देख पाते हैं कि नहीं देख पाते हैं, तो अभी थोड़ी सी स्पष्टता बनने लगी है। उदाहरण के रूप में जैसे सुबह उठने का ही कार्यक्रम है कि पांच बजे उठना है कि नहीं, तो कई बार मन तो डिसाइड कर लेता है, सेल्फ डिसाइड कर लेता है उठना है, लेकिन शरीर में कहीं-कहीं आलस्य या वो लेटे रहने का जो भाव है वो शरीर की जड़ता कह सकते हैं, वो जो बना रहता है, तो दिखता है कि शरीर लेटा रहना चाहता है शायद, परंतु मन कह रहा है कि उठना चाहिए। तो ये दोनों में स्पष्टता दिखती है कि जो संवेदना के आधार पर जो सुख मिल रहा है वो, और जो सेल्फ में सही समझ है उसके आधार पे जो निर्णय है, कभी-कभी दोनों में सामंजस्य होता है, कभी-कभी नहीं भी होता है। और इसका निर्णय तो मैं ही लेती हूँ, इस प्रकार की आ, समझ बनती है कि यदि आ, मुझे कोई मान लीजिए मीठा खाना बहुत पसंद है, परंतु मन में ये स्पष्टता, सेल्फ में ये स्पष्टता है कि हाँ ये मीठा स्वास्थ्य के लिए बहुत हितकर नहीं है, परंतु आदत है शरीर को शरीर के माध्यम से सुख प्राप्त करने की, संवेदना के माध्यम से सुख प्राप्त करने की, तो ये कई बार ऐसा होता है कि नहीं, जो आचरण है वो कॉन्फ्लिक्ट में रहता है, सही समझ के अनुरूप वो आचरण नहीं हो पाता और वो संवेदना के आधार पर आचरण हो जाता है। तो इस प्रकार से धीरे-धीरे इसको समझने का प्रयास करना और अपना जो इंटेंशन है, सही समझ और सामंजस्य और सह अस्तित्व, इनके आधार पर ही जीवन जीना हो, इसकी तरफ अपना प्रयास रहता है। इसके साथ और जी अपने शरीर में कोई घटना, मुझे लगता है, हाँ, संवेदना को निर्णय पूर्वक पढ़ता हूँ, ये पढ़ती हूँ, ये तो स्पष्ट हो गया। और शरीर की स्थिति का आकलन करने के लिए आ, ये पार्ट भी मैंने, मुझे लगता है, कवर कर लिया है। मेरा होना शून्य के सह अस्तित्व में बना हुआ है, मैं निरंतर क्रियाशील हूँ। यह भी स्पष्ट होने लगा है कि ये दोनों ही यूनिट्स, जो शरीर है और जो सेल्फ है, ये निरंतर है, इसका परिवर्तन हो रहा है, इसका स्थान, ऊर्जा, समय अलग-अलग स्थान पे अलग-अलग तरीके से इसका प्रकटीकरण हो रहा है, लेकिन है ये निरंतर, ये ऐसा भाव बनने लगा है।
तो इसके साथ मैं एक्सरसाइज टू को यहाँ पर समाप्त करके मुख्य बिंदुओं पर पुनः वापस लौटना चाहती हूँ। भैया स्क्रीन लगा देंगे क्या? तो इस प्रकार से जीवन में जो परिवर्तन हुआ है पिछले चार महीनों में, यहाँ पर मैं ये कहना चाहूँगी कि लगातार मैं मॉर्निंग सेशन नहीं अटेंड कर पाई थी, बीच में कुछ स्वास्थ्य की दृष्टि से, फिर कुछ मेरी ट्रेवलिंग भी अधिक हुई थी, परंतु बीच में कुमार भैया का फोन आया, फिर रजनीश भैया का फोन आया, यशवंत भैया का फोन आया, तो कई बार मुझे लगा कि हम सब में आपस में संबंध है, हम सभी इसी शून्य में हैं, हम सबकी अपनी अपनी भूमिका है, और यह जब हमारे हित के लिए इतना प्रयत्न कर रहे हैं तो मुझे भी इसके कार्य में सहयोग करके अपनी भूमिका निभानी है। और मैंने कुछ दिनों से फिर से मॉर्निंग सेशन अटेंड करना प्रारंभ किया। तो बीच में गैप हुआ था, हो सकता है मुझसे बहुत सारे बिंदु छूटे हुए भी हों, परंतु उसको आगे आने वाले सेशंस में फिर से मैं देखने का प्रयास करूँगी। आ, लेकिन अभी तक की जो समझ थी वो मैंने आप सभी के साथ साझा की और आप सभी के प्रति कृतज्ञता भी ज्ञापित करती हूँ कि मुझे आपने वापस जो मॉर्निंग सेशन ज्वाइन करने के लिए प्रेरित किया। मन में प्रेरणा तो थी, परंतु कहीं ना कहीं उसमें ब्रेक हो रहा था, जिसकी वजह से ये कार्य सुचारू रूप से नहीं हो पा रहा था। अपनी समझ के लिए समय तो निरंतर लगाना है, अपना 24 घंटा अपने समझ पे लगाते ही रहना है, हर एक्टिविटी पे ऑब्जर्व करने का प्रयास करना है, भाव को भी देखना है, उसके पीछे के कारण को भी देखना है, अपनी सही समझ को भी आकलित करते रहना है। तो अपना तो 24 घंटा स्वयं की समझ में लगाना है। और दूसरों के आपस के वैभव के लिए वर्तमान जिम्मेदारियों के साथ साथ सामाजिक भागीदारी में, उसमें भी अपना समय लगता ही है, लगभग 2-3 घंटे मेरा नियमित रूप से लगता ही है, लेकिन यूएचवी के साथ भी मैं अपना समय लगाने का प्रयत्न करूँगी। और इसके लिए मेरा जो भूमिका रहने वाली हो सकती है, अपने आप को मैं देखती हूँ कि एक पोटेंशियल रिसोर्स पर्सन के रूप में मैं अपने को तैयार कर सकूँ, उसके बारे में मेरा प्रयास रहेगा। इसके साथ साथ यूएचवी से संबंधित जो भी आंकड़े आते हैं, यदि उनका कोई रिसर्च के रूप में पेपर पब्लिश करने के रूप में यदि यूएचवी सोचता हो तो उसमें मुझे भागीदारी करके अत्यंत खुशी होगी, क्योंकि मेरा एक एरिया इस समय ये भी था कि वास्तविक खुशी या या जो हैप्पीनेस या जिसको कहते हैं समृद्धि, वो क्या है और किस प्रकार से हम उसको प्राप्त कर सकते हैं। तो अभी मैंने अपने कुछ स्टूडेंट्स को इसमें रिसर्च में लगाया भी हुआ था, एक दो स्टूडेंट्स इस पर पहले से कार्य कर रहे हैं। तो ये मुझे लगता है मेरी भविष्य की भागीदारी होती है। यही कहकर आप सभी को धन्यवाद देते हुए, कृतज्ञता ज्ञापित करते हुए मैं अपनी बात को यहीं पे रोकती हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद सभी को, नमस्कार।
दीदी ने भी अपने ऊपर काफी काम किया है। पहले दीदी की जो शेयरिंग होती थी उसके मुकाबले इस बार काफी परिवर्तन दिखाई दिया।
और उन्होंने अभ्यास एक और दो को भी बार गंभीरता से किया है ऐसा लगा। साथ में ही जो कंटेंट दिया है उस पर भी ध्यान दिया है। और भागीदारी के रूप में मुझे लगता है कि महज रूप से रिसर्च वाले भाग को न रखकर और भी जो शिक्षा संस्कार योजना को लेकर कार्यक्रम चल रहे हैं उसमें भी आपकी और भागीदारी बढ़ सकती है। आपका ये कॉलेज तो बिहार में है ना शीला जी?
जी, मेरा लखनऊ यूनिवर्सिटी।
अच्छा, लखनऊ यूनिवर्सिटी।
जी।
तो लखनऊ में तो खैर यूपी का केंद्र है और वहाँ से बहुत सारे कार्यक्रम चल भी रहे हैं। तो रिसर्च के साथ साथ अगर आप इन पे भी ध्यान दें कि कैसे शिक्षा संस्कार योजना में और आपकी भागीदारी बढ़े हायर टेक्निकल एजुकेशन में, एजुकेशन में, है ना, और स्कूल एजुकेशन में भी भागीदारी हो सकती है तो और अच्छा रहेगा। और आप भी जुड़े रहें आगे। आ, ये आपका दूसरा बैच था दीदी?
नहीं भैया, पहला पहला बैच था।
अच्छा, पहला बैच। तो बढ़िया है, तो आप इसको कंटिन्यू करें। और मुझे लगता है कि थोड़ा सा अभी आ, थोड़ा सा भी ओपननेस और चाहिए अपने आप को ऑब्जर्व करने के लिए और उसको, है ना, मूल्यांकित करने के लिए, तो और आगे बढ़ेगा जैसे जैसे आप इस शेयर में और <clears throat> इस सत्र में और आप जुड़ी रहेंगी।
जी भैया। जी भैया। जी।
जी, तो बढ़िया, दोनों शेयरिंग बहुत अच्छी रही। मेरी तरफ से आप दोनों को शुभकामनाएं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।